प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले की प्राचीर से ऐलान कर चुके हैं कि साल 2022 तक देश के किसानों की आमदनी दोगुनी कर दी जाएगी, लेकिन संसद में पेश आंकड़े इसकी उलट कहानी बयां कर रहे हैं। नए आंकड़ों के मुताबिक पिछले तीन सालों में कृषि क्षेत्र पर चढ़ा कर्जा चौदह लाख छत्तीस हजार करोड़ से बढ़कर पंद्रह लाख बासठ हजार करोड़ हो गया है। ऐसे में 2022 तक किसानों की आमदनी दोगुनी करने का सपना दूर की कौड़ी नजर आता है।
संसद में पेश नए आंकड़े बताते हैं कि कृषि क्षेत्र पर कर्ज बढ़ता जा रहा है। आंकड़ों के मुताबिक साल 2016-17 में कृषि क्षेत्र पर चौदह लाख छत्तीस हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए कर्ज था, जो 2017-18 में बढ़कर चौदह लाख सड़सठ हजार दो सौ तेईस करोड़ और 2018-19 में बढ़कर पंद्रह लाख बासठ हजार दो सौ नौ करोड़ रुपए हो गया। राज्यों की बात करें तो कृषि क्षेत्र में सबसे ज्यादा कर्ज तमिलनाडु पर है, जहां कर्ज का आंकड़ा एक लाख पिचासी हजार चार सौ चौवालीस करोड़ रुपए है। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है, जहां कृषि क्षेत्र पर एक लाख छप्पन हजार तीन सौ उन्नीस करोड़ रुपए का कर्ज चढ़ा हुआ है। इसी तरह महाराष्ट्र पर एक लाख सैंतालीस हजार सात सौ उनचास करोड़, आंध्र प्रदेश पर एक लाख पैंतालीस हजार छह सौ पच्चीस करोड़, कर्नाटक पर एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ पाँच करोड़, राजस्थान पर एक लाख छह हजार एक सौ इक्यासी करोड़, पंजाब पर बयासी हजार छह सौ पचहत्तर करोड़ और हरियाणा पर चौंसठ हजार छह सौ चौरासी करोड़ का कृषि कर्ज है। कृषि कर्ज एक तरफ है और किसानों की बदहाल जिंदगी दूसरी तरफ। एनएसएसओ की 2013 की रिपोर्ट बताती है कि देश में कृषि से जुड़े बावन फीसदी परिवार कर्ज में डूबे हुए हैं और हर घर पर औसतन सैंतालीस हजार का कर्ज है। कृषि क्षेत्र के आंकड़े बताते हैं कि साल 2004 से 2014 के बीच कृषि के क्षेत्र में ऐतिहासिक प्रगति हुई और कृषि विकास दर चार फीसदी तक पहुंच गई थी, जबकि उन्नीस सौ पचानवे से 2004 के बीच ये दर दो दशमलव छह फीसदी थी। कृषि विशेषज्ञों के मुताबिक कृषि क्षेत्र में चार फीसदी की विकास दर स्वर्णिम कही जा सकती है, लेकिन मोदी सरकार में इसकी दर घटकर दो दशमलव नौ फीसदी रह गई है। ऐसे में मोदी सरकार का ये दावा कि 2022 तक देश के किसानों की आमदनी दोगुनी कर दी जाएगी, खोखला मालूम पड़ता है। किसानों की बदहाली और कर्ज के बढ़ते आंकड़े कृषि क्षेत्र पर बढ़ते संकट की कहानी बयां कर रहे हैं। राहुल गौतम की रिपोर्ट, gonews.